अब आपको आवाज की कॉपी करके आउडियो फ्रॉड कैसे होता ये भी बताता हूँ आजकल मार्केट में एक नए तरह का आउनलाइन फ्रॉड आया हुआ है इसका नाम है वॉइस क्लोनिंग फ्रॉड इसमें साइबर ठग AI की मदद से आपकी आवाज की हूबा हूब कॉपी कर ले रहे है मतलब फोन पर बात करने के दौरान आपकी आवाज बात करने का तरीका सब कुछ कॉपी हो जाएगा इसके बाद ये लोग आपके परिवार रिष्टेदार या किसी दोस्त को फोन करेंगे और आपकी आवाज में उससे कहेंगे कि आप किसी मुसीबत में फस गए हैं आपका मुबायल खराब हो गया और अचानक पैसे की जरूरत पड़ गई अब आपको तो लगए है कि आवास तो सेम है तो आप इसके लिए अलग से बार कोड बेज़ देंगे आपको क्योंकि आपका फोन तो काम नहीं कर रहा है आपको बोलेगा मैं मुसीबत में फसा हुँ है और फोन काम नहीं कर रहा है इस जल्दबाजी में आपके परिवार के लोग या दोज़ पैसा ट्रांसफर कर देंगे, क्योंकि आवाज वही है जो आपकी है, ये तो सिर्फ एक उधारण है, ये साइबर ठग आपकी आवाज को कौपी करके बहुत से बहाने बताकर पैसा ट्रांसफर करवाते हैं, जैसे एक्सिडेंट हो गया, पर्स चोरी हो गया है, इसके लावा ये ठग इस नकली आवाज से डेबिट या क्रेडिट कार्ड की डीटेल भी पूछ लेते हैं, घर पे मान लिजए आपके पती की आवाज में फोन आया कि सुनो, जरा वो क्रेडिट कार्ड का डीटेल बताना, इस फ्रॉड के बारे में आप में से बहुत से लोग जानते भी नहीं होगे, लेकिन ये फ्रॉड सिर्फ भारत में नहीं, बलके अमेरिका और यूरोप जिससे बड़े-बड़े देशों में हो रहा है, ये फ्रॉड कितनी बड़ी मुसीबत बनने वाला है, इसके आकड़े कुछ आपको बताता हूँ, भारत में वाइस क्लोनिंग फ्रॉड के शिकार हुए, चार लोगों पर एक सर्वे हुआ, इसमें 85% लोग इस फ्रॉड का शिकार हुआ, इसमें 85% लोग इस फ्रॉड का शिकार हुआ, यानि ये लोग पहचान ही नहीं पाए कि फोन करने वाला क कोई अपना नहीं बलकी ठाग है सोचिए कितनी सेम आवाज होती होगी चार हजार में से 85% लोग फस गये इसके लावा करीब 2000 लोग ऐसे थे जिन्होंने 50,000 रुपे ट्रांस्वर भी कर दिये इन 4000 लोगों में से 46% लोगों को माता पिता की आवाज में कॉल आई थी 34% को पत् तरह भी पैदा कर रही है फोन आये मदद के लिए तो काट के खुद फोन लगाईए और पता कीजिए कि वही आदमी है कि नहीं जिसके आवाज बताई चाहिए